हिंदू धर्म में एकादशी तिथि का विशेष महत्व है। फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली एकादशी को aamlki ekadashi या फिर Rangbhari एकादशी के नाम से जाना जाता है। यह एकादशी सभी एकादशियों में सर्वोत्तम मानी गई है। वैसे तो एकादशी तिथि पर भगवान विष्णु की पूजा की जाती है, लेकिन ये एकमात्र ऐसी एकादशी है जिसमें भगवान शिव के साथ माता पार्वती की भी पूजा की जाती है। Rangbhari एकादशी को सुहागन स्त्री की रक्षा के लिए सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। यह एकादशी होली के कुछ दिन पहले आती है, जिसका हिंदू परंपरा में बहुत महत्व बताया गया है। Rangbhari एकादशी वर्ष की एकमात्र ऐसी एकादशी है जिसमें विशेष रूप से शिव जी की साधना की जाती है। इस एकादशी के दिन बड़ी संख्या में भोले के भक्त बाबा विश्वनाथ की नगरी काशी पहुंचते हैं और माता गौरी महादेव के साथ होली खेलते हैं। Rangbhari एकादशी के पावन पर्व पर न केवल महादेव की नगरी काशी बल्कि कृष्ण के ब्रजमंडल में भी रंगों का यह पावन पर्व बड़ी ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है। इस अवसर पर वृंदावन के बांके बिहारी मंदिर में भगवान कृष्ण को केसर से बने रंगों से रंगा जाता है। इस दिन से काशी में होली का त्योहार शुरू हो जाता है, जो कि आने वाले छह दिनों तक चलता है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं कि इस साल 2024 में Rangbhari एकादशी कब पड़ रही है, इस एकादशी का क्या महत्व है, क्या शुभ मुहूर्त है और क्या पारण का समय है, साथ ही क्या पूजा विधि है और क्या व्रत की कथा है। इस जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और हाँ, अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, Rangbhari एकादशी को aamlki ekadashi के नाम से भी जाना जाता है। पंचांग के अनुसार Rangbhari एकादशी तिथि का प्रारंभ 20 मार्च को रात बारह बजकर इक्कीस मिनट से होगा और अगले दिन 21 मार्च को सुबह दो बजकर बाईस मिनट पर तिथि समाप्त होगी। ऐसे में उदय तिथि के आधार पर aamlki ekadashi यानी कि Rangbhari एकादशी का व्रत 20 मार्च के दिन बुधवार को रखा जाएगा। aamlki ekadashi के दिन आप सूर्योदय के बाद से ही भगवान विष्णु की पूजा अर्चना कर सकते हैं। उस दिन सूर्योदय सुबह छह बजकर पच्चीस मिनट पर होगा। उस दिन का ब्रह्म मुहूर्त प्रातः चार बजकर पचास मिनट से लेकर के प्रातः पाँच बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा। 20 मार्च को aamlki ekadashi वाले दिन रवि योग, सुकर्मा योग और पुष्य नक्षत्र है। उस दिन रवि योग सुबह छह बजकर पच्चीस मिनट से शुरू होगा और ये रात को दस बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगा। रवि योग में सभी दोष मिट जाते हैं। इसमें भगवान सूर्य का प्रभाव अधिक होता है। रवि योग के अलावा अतिगंड योग सुबह से शाम तक पाँच बजकर एक मिनट तक रहेगा। उसके बाद से सुकर्मा योग बनेगा जो कि पूरी रात है।
और अगले दिन शाम को पाँच बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। व्रत वाले दिन पुष्य नक्षत्र है जो कि सुबह से रात दस बजकर अड़तीस मिनट तक है। उसके बाद से अश्लेषा नक्षत्र लगेगा। आमलकी एकादशी के व्रत का पारण 21 मार्च दिन बृहस्पतिवार को किया जाएगा। उस दिन हरिवासर सुबह आठ बजकर अट्ठावन मिनट पर खत्म होगा और पारण समय दोपहर एक बजकर इकतालीस मिनट से शाम को चार बजकर सात मिनट तक रहेगा। इस समय में आपको पारण करके व्रत को पूरा करना चाहिए। धार्मिक मान्यता है कि इस दिन देवों के देव महादेव और माता पार्वती काशी गए थे, इसलिए इस एकादशी को बेहद ही उत्साह के साथ मनाया जाता है। आंवली एकादशी के दिन भगवान विष्णु और आंवले के वृक्ष की भी पूजा करते हैं। भोग में श्री हरि को आंवला अर्पित करते हैं। भगवान विष्णु ने आंवले के वृक्ष को देव वृक्ष बताया था, क्योंकि उसमें सभी देवी और देवताओं का वास होता है। जो आमल की एकादशी का व्रत रखकर आंवले के पेड़ की पूजा करते हैं, उनके सभी पाप और कष्ट मिट जाते हैं, उनको मोक्ष की प्राप्ति होती है। अब आइए जानते हैं कि रंग भरी एकादशी के दिन किस पूजा विधि से हम पूजा करें जिससे कि हमें पूरे फलों की प्राप्ति हो। दोस्तों, रंगभरी एकादशी के दिन दैनिक कार्यों से निवृत्त होकर स्नान आदि करके पूजा स्थल पर भगवान शिव और माता गौरी की मूर्ति स्थापित करें। उसके बाद भगवान शिव और गौरी माता का पुष्प, गंध, अक्षत, धूप, अबीर, गुलाल, चंदन और बेलपत्र आदि से पूजन करें। पूजा के समय माता गौरी को श्रृंगार सामग्री अर्पित करें। उसके बाद रंग और गुलाल अर्पित करें। उसके बाद घी का दिया जलाएं और दिया और कपूर से भगवान जी की आरती करें। साथ ही ओम होंग जूंग सह मंत्र की कम से कम ग्यारह माला का जाप करें। अब शिव पार्वती श्री हरि विष्णु के मंत्र स्तोत्र चालीसा का पाठ करें। रंगभरी या आमल की एकादशी की व्रत कथा पढ़ें अथवा सुनें। अंत में लोगों में प्रसाद का वितरण करें और खुद भी ग्रहण करें। रंगभरी एकादशी के दिन उपवास रखकर एक बार फलाहार ग्रहण करें। इस एकादशी में आंवले से बनी हुई मिठाई का भोग श्री हरि को लगाना बहुत ही अच्छा माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि इसकी मिठाई का भोग भगवान विष्णु को लगाने से उनकी पूरी कृपा मिलती है, साथ ही अक्षय फलों की प्राप्ति होती है। साथ ही इस दिन अगर आंवले के पानी का पूरे घर में छिड़काव करें तो उसके पत्ते से ही करें। ऐसा कहा जाता है कि इस दिन ज़्यादा से ज़्यादा आंवले से जुड़ी चीज़ों का उपयोग करना शुभ माना जाता है।
ऐसा करने से धन की देवी लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं। दोस्तों, कोई भी व्रत बिना व्रत कथा के पूरा नहीं होता है। तो आमलकी एकादशी के दिन हम कौन सी व्रत कथा पढ़े, तो चलिए जानते हैं हमें इस दिन कौन सी व्रत कथा पढ़नी है। दोस्तों, Rangbhari एकादशी की पौराणिक कथा के अनुसार प्राचीन काल में चित्रसेन नाम का एक राजा था। उसके राज्य में एकादशी व्रत का बहुत महत्व था। राजा समेत सभी प्रजा एकादशी का व्रत बहुत ही श्रद्धा और भावपूर्ण से करते थे। राजा चित्रसेन को आमलकी एकादशी के प्रति बहुत ही गहरी आस्था थी। एक बार राजा शिकार करते हुए जंगल में बहुत दूर निकल गए। उसी समय कुछ जंगली और पहाड़ी डाकुओं ने राजा को घेर लिया और शस्त्रों से राजा पर प्रहार करने लगे। परंतु जब भी कोई डाकू राजा पर शस्त्र से प्रहार करता, वह शस्त्र ईश्वर की कृपा से पुष्प में परिवर्तित हो जाता। उन डाकुओं की संख्या बहुत अधिक थी, अतः राजा संज्ञाहीन होकर भूमि पर पड़ा रहा। उसी समय राजा के शरीर से एक दिव्य शक्ति पैदा हुई और उस दिव्य शक्ति ने समस्त दुष्टों को मार गिराया और वो अदृश्य हो गई। जब राजा की चेतना लौटी तो सभी डाकुओं को मरा हुआ पाया। यह दृश्य देखकर राजा को बहुत आश्चर्य हुआ। राजा मन ही मन सोचने लगा कि इन डाकुओं को किसने मारा होगा। तभी आकाशवाणी हुई कि हे राजन, ये सब दुष्ट तुम्हारे आमलकी एकादशी का व्रत करने के प्रभाव से मारे गए हैं। तुम्हारी देह से उत्पन्न आमलकी एकादशी की वैष्णवी शक्ति ने इनका संहार किया है। इन्हें मारकर वो पुनः तुम्हारे शरीर में प्रवेश कर गई। ये बातें सुनकर राजा को बहुत प्रसन्नता हुई और एकादशी के व्रत के प्रति राजा की श्रद्धा और अधिक बढ़ गई। राजा अपने देश वापस लौटा और राज्य में सबको एकादशी का महत्व बताया और इस एकादशी की कृपा से राजा पुनः सुखपूर्वक राज्य करने लगा। धार्मिक मान्यताओं में Rangbhari एकादशी का बहुत महत्व है। इस दिन भगवान शिव और माता गौरा अपने गणों के साथ रंग गुलाल से होली खेलते हैं। ये दिन भगवान शिव और माता गौरी के वैवाहिक जीवन में बहुत महत्व रखता है। इस दिन काशी में बाबा विश्वनाथ का विशेष श्रृंगार होता है और उनको दूल्हे के रूप में सजाते हैं। इसके बाद बाबा विश्वनाथ जी के साथ माता गौरा का गौना कराया जाता है। मान्यता है कि इस दिन भगवान शिव जी माता पार्वती को पहली बार काशी में लेकर आए थे, इसलिए यह तिथि बाबा विश्वनाथ के भक्तों के लिए अधिक महत्वपूर्ण मानी जाती है। इस एकादशी के दिन भगवान भोलेनाथ तथा माता पार्वती की काशी विश्वनाथ की नगरी वाराणसी में विशेष पूजा अर्चना होती है। इस एकादशी पर भगवान श्री विष्णु के साथ साथ भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का पूजन भी किया जाता है।
हर साल फागुन मास के शुक्ल पक्ष में रंगभरी या aamlki ekadashi मनाई जाती है। रंगभरी एकादशी के दिन से काशी में होली का पर्व शुरू हो जाता है, जो कि अगले छह दिनों तक मनाया जाता है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी रंगभरी एकादशी के विषय में। आप भी इस बार रंगभरी एकादशी का व्रत पूजा करें और भगवान विष्णु के साथ साथ भोलेनाथ की कृपा भी प्राप्त करें। भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सब पर बनी रहे। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।